Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near Two Town Police Station, Mahbub Nagar. Paradise Function Palace. Booking are open. Lakshmi Nagar Colony, Mahbub Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, Metro News Updates में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। 23 अगस्त को मौलाना मोहम्मद नईम कौसर रशादी और दिगर उलमाए इकराम की जानिब से एक प्रेस मीट की गई थी कि 27 अगस्त को बाद नमाज मगरिब अलमास फंक्शन हॉल में एक जलसा इस्लाह माशरा मुनक़िद होना तय पाया था। जलसे की सदारत मौलाना खालिद सैफ़ उल्लाह रहमानी साहब करने वाले थे। मौलाना नईम कौसर रशादी ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि एक सियासी शख्सियत की तरफ से इनकी तंजीम के नाम से जलसे की दाई के तौर पर पैम्पलेट तकसीम किए जा रहे हैं, जो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड क़वानीन व ज़वाबित के ख़िलाफ़ है। मौलाना नईम कौसर रशादी साहब ने बताया कि इस वजह से इस होने वाले जलसे से मैं और मेरे साथी उलमाए इकराम अपनी दस्तबरदारी का ऐलान करते हैं। 27 अगस्त को अगर मशकूरा प्रोग्राम मुनक़िद होता है तो इससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना अब्दुल्ला ख़ान हुसामी, मौलाना ज़हीरुल्लाह ख़ान रशादी, मौलाना मोहम्मद अज़हरुद्दीन मुकर्रम रशादी, मौलाना हामिदुर रहमान क़ासमी, मौलाना मोहम्मद इरशाद उल्लाह रशादी, मोहम्मद तकीउद्दीन, मौलाना अब्दुल वहीद रशादी, मोहम्मद अब्दुल खदीर सेठ, मोहम्मद अब्दुल मकसूद और दिगर हजरात मौजूद थे। देखिए report, bureau report, Metro News Updates.
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिरादरान इस्लाम, 23 अगस्त चहारशंबे को मैंने अपने साथी उलमाए किराम और दीगर अहबाब के साथ एक प्रेस मीट में 27 अगस्त को अलमास फंक्शन हॉल में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की इस्लाह मुआशरा कमेटी के ज़ेर एहतमाम एक दीनी जलसे का ऐलान किया था और एक उस दीनी जलसे के नाम पर ही फंक्शन हॉल बुक किया गया था। आप हज़रात को यह इत्तला होगी कि उलमाए महबूब नगर की इत्तला के बग़ैर एक सियासी शख्सियत की जानिब से उनकी तंज़ीम के नाम से इस जलसे के पम्फलेट तकसीम किए जा रहे हैं, जो कि मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के उसूल ज़वाबित के ख़िलाफ़ है। लिहाजा मैं और मेरे साथी उलमाए किराम 27 अगस्त को अलमास फंक्शन हॉल में होने वाले इजलास से अपनी बरात का इजहार करते हैं, इस जलसे से दस्तबरदार होने का ऐलान करते हैं। अगर 27 अगस्त को अलमास फंक्शन हॉल में कोई प्रोग्राम मुनक़िद होता है तो हमारा उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम यूट्यूब पर देख रहे हैं तो Metro News Updates को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल Metro News Updates.